लमो अरहन्ताडम लमो से धाडम लमो आईरियाडम लमो अज्छायाडम लमो लोए सवसाभूडम लगुजें सिद्धान प्रविष्च का मैं प्रस्न नम्मर तेहतर से अपना आज प्रारम कर रहे हैं प्रस्न है केतना किसे कहते हैं ये किसका गुण है चेतना कौन से द्रविष्च का गुण है जीव का है के अजीव का समभव जीव का है पक्का अजीव का नहीं है जीव द्रविष्च का गुण है तो अब प्रस्न है के चेतना किसे कहते हैं जिसमें पदार्थों का प्रतिवहास होता है उसे क्या कहते हैं जेतना कहते हैं प्रतिवहास का मतलब जानकारी प्रतिवहास का मतलब जानकारी अब जानकारी भी दो टाइप की होती है जानकारी भी दो टाइप की होती है एक सामान जानकारी एक विसेश जानकारी अत्वा हम ऐसा भी कह सकते हैं कि वह जो प्रतिवहास है तो ब्रकार का होता है सामान प्रतिवहास और विसेश प्रतिवहास अभी इसमें आएगा अगले अगले जो प्रस्न है तो चेतना किसे कहते हैं हो गया जिसमें पदारसों का प्रतिभास प्रतिभास माने जानकारी हम जैसे माई को जान रहे है एक उस्तक को जान रहे है एक मुबाइल को जान रहे है एक पंखे को जान रहे है मंदिर को जान रहे है इस जितना टेबल, कुरसी, आदिक जितना हम सब जान रहे हैं ये सब क्या है जानकारी तो ये जानना कहो प्रतिभास कहो दोनों एक ही बात है तो पदार्थों का क्या हुआ ये प्रतिभास हुआ जानकारी हुई उसको क्या कहेंगे चेतना कहेंगे अब प्रस्ण उठा कि चेतना के कितने भेद हैं दो भेद हैं दर्सन चेतना और ग्यान चेतना अब प्रस्ण उठा कि दर्सन चेतना किसे कहते हैं तो जिसमें पलार्फों का भेद रहते सामान प्रतिभास मन्हें अलोकन हो से दर्सन चेतना कहते हैं और दूसरा एक और पढ़ने फिर दोनों को अपन एक साथ समझते हैं दूसरा ग्यान चेतना किसे कहते हैं जिसमें पदारतों का विसेश प्रतिवास होता है उसे ग्यान चेतना कहते हैं तो चेतना हो गई दो प्रकार की एक दर्सन चेतना और एक ग्यान चेतना और दोनों में भी, क्या बता रहे हैं, पजारतों का सामान प्रतिवास हो, उसको क्या कहा, दर्सन चेतना, और विसेस प्रतिवास हो, ग्यान चेतना, उधारन के लिए अपन देखें, जैसे समझ दो हमने देखा, ब्रिक्ष को देखा, दूर से देखा, ब्रिक्ष, क्या देख बिरक्ष है पेड़ है तो पेड़ को देखा तो हमने क्या जाना आया है पेड़ है किसी ने पूशा किस का पेड़ है तो नहीं पता चल रहा दूर से तो समझ में नहीं आ रहा है अब जाके निकट में गए पास में गए पास में गए और वहाँ पर निवू लटक रहे से तो क काई का पेड़ है, आम का, काई का है, निवू का है, क्यों निवू लटक रहे तो आम का पेड़ नहीं है, नहीं है, निवू लटक रहे तो निवू का ही पेड़ है, सुजर तुम बताओ, ऐसे एमिली यहां लटक रही हैं तो, तो इमिली का पेड़ है, साही अमतारा कुछ और केले लिटाक रहे हैं तो अंगूर का पेड़ केले ही करे है न अच्छा मैं फल नहीं देखिय दूर से वस पेड़ दिख रहा था तो क्या है वस पेड़ है लेकिन किसका है नहीं पता नहीं पता जिसमें लिखाए जैना जिसमें पजारतों का भेद रहे सामान प्रतिभास भेद रहे पता ही नहीं कि आम का है कि अमली का है कि नीबू का है कि काय का है कुछ नहीं पता तो भेद रहे सामान प्रतिभास हो उसको क्या कहा दर्शन चेतना ये उद्हारन थाबस है ना लेकिन अपन असली में देखें कि क्या चक्कर है और ग्यान चेतना विसेश प्रतिभास विसेश जानकारी है हम पता चल गया है ये आम का पेड़ है इमली का पेड़ है नीवू का पेड़ है आउले का पेड़ है, मिर्ची का पेड़ है तो जो हमें अलग-अलग जानकारी मिली न विसेश रूप से इसको क्या कहेंगे? कौन सी चेतना कहेंगे? ज्यान चेतना ज्यान चेतना क्यों कहेंगे? विसेश जानकारी मिली तो विसेज जानकारी मिलेगी तो वह ज्यान चेतना और सामान जानकारी हो दरसन चेतना ठीक ए दरस्तान तो से बताया था वास्ताव में देखा जाए तो अपने जो देख लिया न ब्रक्ष ब्रक्ष भी देख लिया ये भी ज्यान ही हो गया दर्सन का तो वास्ताव में पताई नहीं चलता कब हो गया किसी भी पदार्थ का जो सामान अवलोकन होता है सामान प्रतिभास होता है उसको कहा दर्सन चेतना दर्सन चेतना कब हो गई पदार्थ का सामान प्रतिभास कब हो गया ये तो हमें पकड़ में नहीं आता हम जितना भी जो भी जानते हैं वो सब किस में आ जाता है सब ग्यान चेतना में आ जाता है क्योंकि दर्सन में तो सामान प्रतिवास होता है सामान प्रतिवास कब हो गया पता ही नहीं चलता ऐसा है यह तो अपन ने उधारन समझने के लिए लिया कि बरक्ष दिख रहा है वह सामान ने है और आम नीमादी का है या है विशेस है लेकिन इसका अर्थ ही मैं समझ लेना कि सामान जो बरक्ष बस दिखा हुआ है दरसन चेतना है और आमादी का जो पेड़ दिखा हुआ है ग्यान चेतना है ये तो इस सूलूप से समझाने के लिए कहा लेकिन सामान प्रतिवास तो हमें पता ही नहीं चलता हमारी ग्यान में पकड़ में ही नहीं आता कि सामान प्रतिवास हो गया ऐसा होता है ठीक है, तो सामान प्रतिवास में क्या कह दिया दर्फ संचेतना में क्या कह दिया सामान प्रतिवास बस भेज रहित मैंने कोई भेज नहीं कुछ ख्याल में इसा नहीं आए आता तो है लेकिन हमारे ग्यान में पकड़ में नहीं आता इतना फास जतना सुखश में रूफ से हो जाता है पहले और जिसमें प्रतिवास होता है जानकारी मिलती है भेज से जानकारी उसे कहेंगे अपन जान चेतना अब दर्फ संचेतना के भेज पूंच रहे हैं कितने होते हैं दर्फ संचेतना के कितने भेज हैं चार भेज हैं और जान चेतना के अब यह बताएंगे अपन है ना अब यह अपन सर्फ दर्सन चेतना के देखते हैं प्रस्न तो वही है ना चार हैं चक्षू दर्सन अचक्षू दर्सन अवधी दर्सन और केवल दर्सन यह चार किसके वेद हैं दर्सन चेतना के हैं ठीक है स्रेयस या वो ले किसके वेदें चारों दर्सन कितना के है चार नाम याद होगे बैठ जाओ भी आदर्स दिखनी रहे हो थोड़ा साइड में होजा है चेरा नहीं दिख रहा है या तो इधर आजाओ या दर्सन होगे चार होगे चारों की हम परिवासा देखते हैं अभी सबसे पहला कौन सा दर्सन है चक्षू दर्सन नाम यह ऐसे हैं कि नाम से यह अर्स पकड़ में आता है क्या पकड़ में आता है चक्षू दर्सन चक्षू इंडरी से जो दर्सन हो किसे चक्षू इंद्री तुर सब जानते हैं ना इंद्री यहां कितनी होती है पाँच पर सबको पता है कौन कौन सी स्परसन, रसना, ग्राण, चक्षू और करण ये पाँच पका कोई डाउट तो नहीं इसमें कौन सी इंद्री की बात कर रहे हैं चक्षू इंद्री चक्षू इंद्री कौन सी है आख है ना आख उस से क्या होता है चक्षू इंद्री से जो दर्सन हो सम्भो क्या बोले चक्षू से जो दर्सन हो दर्सन हो का मतलब सामान अलोकन हो सामान प्रतिवास हो भेद रहत जानकारी हो भेद रहत सामान प्रतिभास हो उसे क्या कहेंगे चक्षू दर्सन देखो यहां पढ़ लेते हैं चक्षू इंद्री के द्वारा मती ग्यान के पहले दो बाते हैं एक तो चक्षू इंद्री के द्वारा और दूसरा मती ग्यान के पहले होने वाले सामान प्रतिभास को चक्षू दर्सन कहते हैं कई लोग ऐसा भी इसका अर्सन काल लेते हैं क्या आँख से जो दर्सन होता ना देखा ये पंखा है तो ये क्या हो गया चक्षू दर्सन चक्षू से हुआ ना दर्सन क्यों क्या हो गया चक्षु दर्सन ये चक्षु दर्सन कहलाएगा क्या क्या कहलाएगा ये तो ग्यान हो गया ना पुरा हाँ ये तो मती ग्यान हो गया आगे बहुत आगे वड़ गया पर ने पंक्खा देख लिया ये माईग देख लिया, एक किताब देख लिया यहां तो बुर रहे हैं चक्षु इंद्री के द्वारा और मती ग्यान से पहले मती ग्यान भी नहीं हुआ भी तो ये पंखे को देख लिया है तो मती सुर्ट ग्यान सब हो गया धर वहां तो कह रहे हैं मतियान से पहले चक्षु इंद्री के द्वारा जो सामान प्रतिवास हो उसे कहते हैं चक्षु दरसन ठीक है सियम क्या बोलें चक्षु इंद्री के द्वारा और मतियान के पहले दोनों कंडिसन हमें ध्यान रखना है एक तो कौन सी इंद्री से होगा चक्ष इंद्री से होगा किस के पहले होगा मतियान से पहले होगा मतियान जानते हो क्या होता है अब यह समने पढ़ा नहीं नहीं तो और अब आगे आएगा वैसे जिसके आगे कख्षा में आने वाला है तो मतियान क्या होता है वो ख्याल में आ जाएगा तो यह और इस्पच्ट हो जाएगा तो मतियान तो अभी हुए ही नहीं उसके भी पहले जो सामान आभास होगा लेकिन कर्डिशन किस के दोरा चक्षू इंडरी के दोरा उसे कहेंगे चक्षू दरसन ठीक है प्रियान्स क्या बोल रहे हैं सुना कुछ और सोच रहे हैं नहीं बोलो प्रस्ट में हाँ ठीक है इंडरी तो इसमें ठीक है बहुत बड़ी यह प्रस्ट में है अच्छा प्रस्ट में प्रस्ट में क्या है प्रस्ट में सुनने पहले इनका प्रस्ट में है कि मतियान किसे कहते हैं इंडरी और मन के नमते से जो ग्यान हुदा है उसे मतियान कहते हैं इंडरी और मन के नमत से होता है वो मतियान है और यहां पर कह रहे हैं मतियान से पहले चक्षु दरसन होता है और यहां वह चक्षु दरसन किस से होता है चक्षु इंडरी से होता है और जब कि चक्षु इंडरी से तो वहां क्या हो रहा है मतियान हो रहा है जब चक्षू इंद्री से मन पांच इंद्री एक मन से मतियान हो रहा है इंद्री और मन के नमत से मतियान हो रहा है तो चक्षू दर्सन उससे कैसे होगा चक्षू इंद्री से दर्सन भी होता है और ग्यान भी होता है ठीक है फिर से चक्षु इंद्री क्या अनिंद्रियों से भी सभी इंद्रियों से दर्सन भी होता है और ग्यान भी होता है तो जो सामान प्रतिवास होगा चक्षु इंद्री से होगा उसको कह देंगे दर्सन और उससे ही जो विसे जानकारी होगी मतियान रूप उसको कह देंगे ग्यान मैंने पूरी चक्षुए इंड़ी को एक मतियान में पूरी की पूरी दे दें ऐसा नहीं है वो चक्षुए इंडरी दौनों तरफ बटेगी सामन प्रतिवास रूब भी होगी और विसेश प्रतिवास रूब भी होगी तो सामन प्रतिवास रूब होगी चक्षु इंडरी के दोरा जो सामन अवलोकन होगा उसे कहेंगे चक्षु दरसन और उसी चक्षु इंडरी के दोरा जो विसेश जानकारी होगी उसे कह देंगे मतियान कह देंगे क्या कह देंगे मतियान कह देंगे ठीक है प्रस्वत तराइज हो नो सुन चक्षु इंद्री के दुआरा सामान प्रतिवास्वी होता है और विसेश प्रतिवास्वी होता है और चक्षु इंद्री मातर से नहीं हर एक इंद्री से सामान प्रतिवास भी होता है और विस्थ प्रतिवास भी होता है हर एक इंद्री से दर्सन भी होता है और ग्यान भी होता है ठीक है तो यहां दर्सन किसे हो रहा है चक्षू इंद्री से तो उसको चक्षू दर्सन कहा अब अचक्षू दरसन किसे कहेंगे अचक्षू चक्षू से बस नहीं बाकी सब से बाकी क्या बचा चार इंद्री और एक मन कौन सी चार स्परसन रसना ग्रान और कर्ण ये चार इंद्री और एक मन इन से बदार्सों का जो सामान प्रतिवास होगा यहां पर गोई कंडिसन लगी मतियान के पहले जो इनसे सामान प्रतिवास होगा उसे कहेंगे अचक्षू दर्सन चक्षू इंद्री से दर्सन होगा है चक्षू दर्सन और अचक्षू से होगा है तो अचक्षू इंद्री कुन सी है चार इंद्री और एक मन उससे जो सामान प्रतिवास होगा उसे अचक्षु दर्सन कहेंगे देखो यहां चक्षु इंद्री को छोड़कर से चार इंद्रियों और मन के दौरा मतियान से पहले होने वाले सामान प्रतिवास को अचक्षु दर्सन कहते हैं मतियान से पहले दोनों में लगा दो कौन कौन दोनों में चक्षु दर्सन और चक्षु दर्सन दोनों में मतियान से पहले चक्षु इंद्री से हो सामान प्रतिवास तो चक्षु दर्सन और उसके अलावा निंद्री और मन से हो तो उसका नम अचक्षु दर्सन है इतनी सी बात है और कुछ नहीं है अवदी दर्सन क्या है इसमें मतियान वाला नहीं लेना इसमें क्या लेना सीधा अवदीयान से पहले जो सामान प्रतिवहास हो उसका नम अवदी दर्सन अबदी दरसन किसे कहते हैं? अबदी जान के पहले होने वाले सामान प्रतिवास को अबदी दरसन कहते हैं किसके पहले? अबदी जान के पहले जो सामान प्रतिवास होगा उसे अबदी दरसन कहेंगे किसी को ऐसा प्रस नहीं उठा? कि चक्षु दरसन आगया, चक्षु दरसन आगया, अबजी दरसन आगया, ने सब मना परे दरसन नहीं आया क्या बोले हाँ तो हाँ तो अच्छा है तो मना परे दरसन नाम का कोई दरसन नहीं होता है क्यों नहीं होता है क्योंकि जो मना परे ज्यान है वह है दरसन पूर वक नहीं होता मती ज्यान भी दरसन पूर वक हुआ इसके अलावा कौनसा सुर्ट ज्यान भी नहीं लिया सुर्ट ज्यान का के पहले जो दरसन है वो सुर्ट जरसन भी नहीं लिया दो दरसन नहीं लिये मतियान के पहले वाले चक्षु दर्सन ले लिए चक्षु दर्सन ले लिए सुर्ट दर्सन नहीं लिए और मनापरे दर्सन नहीं लिए उसका कारण ये है कि जो सुर्ट जयान है वह मतियान पूरवक होता है इसलिए उसके पहले दर्सन की आवस्ता नहीं है एक पॉइंट और जो मना परेग्यान है वह भी अभी आप लोग पढ़ेंगे जब तो और विस्तार से आएगा जो मतियान के चार भेज है अवग्रह ईहा अवाय धारना सुनें ना तो उसमें अवग्रह के बाद जो ईहा है ना ईहा दूसरे नमर का उस ईहा मतियान पूरवक ही मना परेग्यान होता है तो मना परेग्यान ग्यान पूरवक ही हो जाता है इसलिए उसके पहले दरसन की आवस्ता नहीं है नसरत ग्यान में दरसन की आवस्ता है और ना मना परेग्यान में दरसन की आवस्ता है एक दोनों घ्यान पूरवक ही होते हैं, इसलिए इनके पहले दर्सन नहीं कहा। ठीक है? मैं लो उप्रस्ना आजाए, किस सृत दर्सन और मनापर यह दर्सन क्यों नहीं लिया? तो क्या कहेंगे? ये दोनों ग्यान दर्शन पूर्वक नहीं होते वलकि ग्यान पूर्वक ही होते हैं और दोनों भी कैसे ग्यान पूर्वक मतियान पूर्वक ही हो जाते हैं इसलिए इनके पहले दर्शन नहीं कहा होने को तो जब गहराई में जाओ और बड़े बड़े गरंधे पढ़ो तो कभी कभी कह देते हैं इसके पूर वाला जो गयान है न उप चार से उसके लिए धरसन ही है ऐसा भी कह देते है जैसे सुर्ट गयान के पहले अतવा मना परे गयान के पूर वाला जुगयान है ना मतियान तो उसके लिए वह एक तर ऐसे दर्सन ही है उप चार से ऐसा भी घटित कर देते हैं लेकिन विसे इस तासे देखें तो इस्तुरतियान और मनापरेगयान ये मतियान पूर वक होते हैं इसलिए इनके लिए दर्सन की आवस्ता नहीं है तो ना सुरत दर्सन है और ना मनापरेगयान दर्सन है अब अन्ते माते हैं कौन सा केवल दर्सन किसे कहते हैं तो अभी तक के तो दर्सन ऐसे थे कि ग्यान के पहले हो रहे थे चक्षू दर्सन अचक्षू दर्सन दोनों किस ग्यान के पहले हुए मती ग्यान के पहले हुए अवदी दर्सन किस के पहले हुआ अवदी ग्यान के पहले हुआ माने पहले दर्सन हुआ बाद में ग्यान हुआ लेकिन केवल दरसन में तोड़ा अलग है विवस्ता ये आगे पीछे नहीं होते पहले बाद में नहीं होते ये दोनों साथ साथ ही होते है क्या बुले सिरेस साथ साथ होते है मने केवल दरसन और केवल ग्यान दोनों एक साथ होते हैं नहीं होता कि पहले केवल दर्सन होगा फिर बाद में केवल ज्यान होगा इसमें लिखा केवल ज्यान के साथ साथ होने वाले सामान प्रतिभास को केवल दर्सन कहते हैं महने सामान प्रतिभास और विस्तेस प्रतिभास दोनों साथ में ही होते हैं आगे पीछे नहीं होते ठीक है प्रियांस चक्षु दर्सन चक्षु दर्सन अबदी दर्सन एक ऐसे होते हैं ज्यान के पहले और केवल दर्सन ज्यान के वल ज्यान के साथ होता है इतना इसन विस्थेस है ठीक है एक और अंतिम प्रस्ण है दर्सन चेतना कवद्पन होती है दरसंग केतना कवत्पन होती है वही बात है जो पहले अपन अभी पढ़ ली दरसंग केतना छदमस्त जीवों को ग्यान के पहले और केवल ग्यानियों को ग्यान के साथ साथ होती है ये छदमस्त कौन होते हैं हम सभी छदमस्त हैं पहले गुरिस्तान से बारवे गुरिस्तान तक के सभी कहलाते हैं छदमस्त अल्प ग्यानी ठीक है और तेरवे गुरिस्तान से सब कहलाते हैं सरवग के वल्यानी है तो छदमस्तों के तो ग्यान से पहले दर्सन होता है और सरवग्यों के केवल गयान के साथ साथ दर्सन होता है उसमें आगे पीछे नहीं होता है सब कुछ एक साथ होता है इस तरह से यहाँ पर प्रश्ण था दर्सन कितना कवतपन होती है तो छदमस्थों को गयान के पहले और केवलियों को ग्यान के सात हुत पन होती है इस तरह की चर्चापन रहकी अब अगली जो प्रस्न है उसकी चर्चापन आज़ी काशा में कि ग्यान चीतना की कितने भेदव है भेद और उनकी परिवहसाओं की चर्चापन आज़े करेंगे अभी यहां पर ही विराम लेता है